हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज रेगुलर कॉलेज के काफ़ी सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं कि सर एग्ज़ाम फॉर्म निकल चुके हैं, एग्ज़ाम में क्या चूज़ करना है। तो मैं एक बार क्लियर कर दूँ, ये वीडियो जो है वो है सर semester5 वाले बच्चों के लिए, और इसके अंदर दोनों होंगे क्योंकि अभी प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए नहीं आया है, 5 वाले बच्चों के लिए है। तो मैं 5 वालों के लिए, प्रोग्राम के लिए जब थर्ड के लिए आएगा तो मैं थर्ड के लिए वीडियो बना दूँगा। semester5 के अंदर अब देखिए दो चीजें हैं, चार चार सब्जेक्ट हैं। एक, आ, आपका है हमारा bcom सिंपल और एक है bcom ऑनर्स, एक है bcom ऑनर्स। तो दो चीजें हो गई, एक हो गया bcom और एक हो गया bcom ऑनर्स, है ना। अब ध्यान रखिए bcom में क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं और कहां-कहां चॉइस है। एक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, अगर आपको दो चीजें मिलता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट और इसके अंदर चॉइस में कई जगह पे जीएसटी है और कई जगह पे आपका लॉ है, इंडस्ट्रियल लॉ, ठीक है ना, इंडस्ट्रियल लॉ ये चॉइस में है। तो मेरे से पूछोगे सर क्या लेना चाहिए, तो मैं सिंपल बोलूं मार्क्स स्कोरर आपका ये सब्जेक्ट है। जीएसटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छा है, लेकिन जीएसटी की फिलहाल आपको कहीं क्लासेस नहीं मिलेगी और स्टडी मटेरियल भी नहीं मिलेगा। उसके पीछे रीजन भी समझिएगा, क्योंकि जीएसटी शायद ही 10 कॉलेज में से किसी एक कॉलेज में ऑप्शन दिया जा रहा है, बाकी जगह पे जीएसटी नहीं है। तो बुक्स भी इसकी प्रिंट नहीं होती, क्योंकि लिमिटेड बच्चों के लिए बुक्स को प्रिंट करने के लिए एक बल्क क्वांटिटी होता है, उससे कम प्रिंट ही नहीं हो सकता, तो अपडेट नहीं आता। हाँ, semester6 में ऑनर्स के पास जीएसटी होता है कंपलसरी में, तो उस टाइम पे सभी बच्चों के पास होता है, तो उसके हिसाब सिंपल सी बात है, डिमांड और सप्लाई की बात है। अगर 2 से 4 बच्चे होते हैं तो बुक्स वाले भी बुक्स को प्रिंट नहीं करते हैं। तो मैं यहाँ पे रिकमेंडेशन, मैं हर चीज को मद्देनजर देखते बताऊँगा। मार्केट में बुक्स है, स्टडी मटेरियल है, पढ़ोगे कैसे, सब चीजों। एफएम, एफएम को आपको इजीली ईच एंड एवरीथिंग मिल जाएगा, सारी चीजें, 10 ईयर वगैरह क्लासेस वगैरह तो मैं दे ही रहा हूँ, क्लास में मिल जाएगा। दूसरा एक थ्योरी का सब्जेक्ट है, principle of marketing, marketing, principle of marketing, मैं सिंपल मार्केटिंग लिख देता हूं, और एचआरएम में चॉइस है। अब सर दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, आप कोई भी लेना चाहें आप ले सकते हैं, चाहे प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग ले लीजिए, चाहे एचआरएम ले लीजिए, कोई बुराई नहीं है। मैं प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की क्लासेस अब आ जाएगी हमारे चैनल पे भी, और क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएगी रिकॉर्डेड फॉर्मेट में। एक नॉमिनल कॉस्ट पे लेके आ रहा हूं मैं प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का कोर्स, जो कि दोनों सेमेस्टर, सेमेस्टर 3 और 5 के लिए, और इसका जो प्राइस रहेगा मात्र 249 रुपीस।
ठीक है ना, टू फोर्टी नाइन रुपीज का इसका कोर्स का पूरे का प्राइस रहेगा। इसमें लाइव क्लासेस होंगी लेकिन बहुत कम, क्योंकि मैं रिकॉर्ड करूंगा, रिकॉर्डेड पूरे का पूरा मिलेगा। बुक कौन सा लेना है सर इसके लिए? इसके लिए मैंने बता दिया एफएम के लिए आरपी रस्तोगी, आरपी रस्तोगी। इसके लिए कौन सा है, दो राइटर हैं, एक है हमारा टीएन छावड़ा, ठीक है ना, और एक अग्रवाल है मेरे ख्याल सुस्मिता अग्रवाल शायद, कुछ नाम मुझे एग्जैक्ट रिमाइंड नहीं हो रहा। एक टीएन छावड़ा, एक ये, इसकी बुक इजीली। एचआरएम की बुक आपको मार्केट में मिल जाएगी, इसके बारे में मैं ज्यादा आपको नहीं बोल सकता, आप इसको भी सेल्फ पढ़ सकते हो। ये हो गए आपके दो सब्जेक्ट। तीसरा सब्जेक्ट है हमारा economics, principle of micro economics, ठीक है ना। अब इकोनॉमिक्स आपका sol के अंदर कंपलसरी है, रेगुलर कॉलेज में ऑप्शन मिलता है, तो अब मैं सभी को सजेस्ट करूंगा आप शुरू से पढ़ते आ रहे हो तो आप इकोनॉमिक्स ले लो, आपका ठीक ठाक हो जाएगा। जो फोर्थ सब्जेक्ट बचता है हमारा वो आपका हिंदी, इंग्लिश और जो वट एवर नेम कॉल जो मर्जी बोल लो, ईडी वगैरह, इन, डब्ल्यू, ईडी है, और भी एक आध सब्जेक्ट में ना चॉइस आता है, तो वो उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। तो इन तीन में तो मैंने आपकी समस्या का समाधान कर दिया कि ये सब्जेक्ट चॉइस करिए, प्रोग्राम वाले बच्चे एफएम, मार्केटिंग और इकोनॉमिक्स लीजिए आप, तीन सब्जेक्ट। एक सब्जेक्ट आप थोड़ा सा रिसर्च, क्योंकि वो जो सब्जेक्ट्स हैं उसका आपको वैसे नोट्स और सारी मटेरियल जो है बहुत कम ही अवेलेबिलिटी है और सारे ऑप्शन भी वैसे ही है, तो कोई भी ले लीजिए आप। एक बार du के साइट पे जाइए और वहां पे स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर लीजिए sol के साइट पे जाके, और जाने के बाद du के साइट पे नहीं मिलेगा आपको, चाहे रेगुलर वाला sol के साइट पे आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा प्रॉपर जाओगे तो। और जाने के बाद आप एक बार ओवरव्यू कर लीजिए उसमें क्या ऑप्शन लेना है। इसके बाद ऑनर्स की बात करें तो ऑनर्स के अंदर फाइनेंशियल मैनेजमेंट कंपलसरी है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट कंपलसरी है, कोर सब्जेक्ट है, कंपलसरी का मतलब कोर, तो इसमें तो कोई दो राय है नहीं, ये तो लेना है। इसके बाद आपका मार्केटिंग, मार्केटिंग एक आपको मार्केटिंग लेना है। मार्केटिंग के अंदर चॉइस आ जाता है यहाँ पे, आ, यहाँ पे चॉइस ये आ जाता है, आ, एक आध मेरे ख्याल कंपलसरी सब्जेक्ट आ जाता है ये, कुछ कॉलेज वाले कंपलसरी कर देते हैं और कुछ कॉलेज में चॉइस आ जाता है, क्योंकि ना सब्जेक्ट ऐसे हो गए ना, अब जैसे एफएम कंपलसरी करा हुआ है तो sol डिपार्टमेंट अपना चलता है कि भाई हम ये वाले तो कोर सब्जेक्ट बना रहे हैं, ये तो कंपलसरी देंगे, रेगुलर वाले अपने अपने अकॉर्डिंग चेंज कर देते हैं। तो मैं वो सब्जेक्ट बता रहा हूँ, चार चुनने हैं, उसके हिसाब से मैं बता देता हूँ आपको क्या क्या है मेनली जिसकी चीजें अवेलेबल है, एक ये और एक ये। इसके बाद आपके पास मार्केटिंग के बाद आपके पास एक स्टेट्स का ऑप्शन आ जाता है।
स्टेट्स, बिजनेस स्टेट्स कह लो। तो जिनका मैथमेटिक में हाथ बहुत साफ है वो स्टेट्स ले ले, जिनका मैथमेटिक्स में हाथ साफ नहीं है, हाथ साफ मतलब मैथमेटिक्स इतना अच्छा नहीं लगता या फिर आ, उनको दिक्कत हो रही थी स्टेट्स के अंदर, तो वो इस चैप्टर सब्जेक्ट में ना उलझे, जिनका साफ है वो ये ले ले, ठीक है। मार्केटिंग की तो मैं क्लास दे ही रहा हूँ, ये तो मैंने बोला ही कि एप्लीकेशन पे हो जाएगी स्टार्ट। और स्टैट्स की भी क्लास स्टार्ट है, एफएम की भी क्लास, क्लासेस सबकी मिल जाएगी। और बुक्स, मार्केटिंग की बुक बता दिया, एफएम के आरपी रस्तोगी, स्टैट्स की बुक आता है आपका जेके ठुकराल जो कि फेमस है। ये वो चीजें मैं बता रहा हूँ जो कि आप मार्केट में किसी भी किताब की दुकान पे चले जाओ, जो अच्छे बुक सेलर हैं उनसे बोलोगे इसकी बुक दो, तो इसके दस राइटर आपके हाथ में दे देंगे बुक के और बोलेंगे ये लो पढ़ो। और मैं वो सब्जेक्ट भी बता सकता हूँ आपको जिसका आपको राइटर क्या बहुत, जैसे पर्सनल टैक्स प्लानिंग आपने कितना परेशान हुए होगे, मिल ही नहीं रहा, कुछ नहीं मिल रहा, मार्केट में नहीं मिल रहा, इंटरनेट पे नहीं मिल रहा, कहीं नहीं मिल रहा, क्या सब्जेक्ट ले लिया। तो वो सब्जेक्ट बहुत अच्छा है लेकिन स्टडी मटेरियल ना होने की वजह से आपको अच्छा खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो होपफुली आपको सब्जेक्ट चॉइस में थोड़ी बहुत हिंट मिली होगी कि क्या क्या करें। फिर भी किसी बच्चे को जो भी डाउट होता है आ, आपको सब्जेक्ट्स में मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल रहा हूँ और उस नंबर पे जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपका कोई भी होगा वो मेरे तक आएगा और मैं सजेस्ट कर दूँगा कि आपको ये लेना चाहिए। होपफुली आपको थोड़ा कंफ्यूजन दूर हुआ होगा। अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो, आपको वीडियो से वैल्यू मिलती है और बेनिफिट होता है, समझ में आ रहा है सर, तो ऐसे सिचुएशन में प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर भी करिए। लाइक एंड शेयर तो बाद की बात है, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम टू टाइम पे जो भी चीज़ें होंगी वो आते रहेंगे। बेल आइकन दबाइए नहीं दबाइए फर्क नहीं पड़ता, मैं तो इतने चैनल, कुछ एक चैनल है, मैं मुझे तो नहीं लगता बेल आइकन से कुछ होता है, तो बस दिख जाता है सामने और वो हमारे कई बार काम की चीज़ें निकल जाती है। इसी तरीके से आफ्टर ग्रेजुएशन आपको क्या करना चाहिए उसके ऊपर एक हम काउंसलिंग और भी काफ़ी सारी चीज़ें सोच रहे हैं वो करेंगे, ठीक है। Thank you so much, happy Independence Day again, और मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।